हेलो फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में मैं आपको ये बताने जा रहा हूँ कि कैसे आप अपने Moto G seventy three Android mobile phone में आप जो है touch vibration सेटिंग को disable कैसे कर सकते हैं, यानी ऑफ कैसे कर सकते हैं। और ये touch vibration सेटिंग जो है disable होने के बाद ये सेटिंग कैसे काम करती है, आज के इस वीडियो में मैं आपको डिटेल में जानकारी देने वाला हूँ। तो चलिए यहाँ पर जो है वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। सबसे पहले तो आपको अपने मोबाइल फ़ोन में सेटिंग पेज आपको ओपन करना है, ठीक है। सेटिंग पेज ओपन कर लीजिए। सेटिंग पेज में आपको नीचे आना है, यहाँ पर आपको ऑप्शन मिलेगा इस साउंड का, साउंड पे सिलेक्ट करना है। अब आपको साउंड के इस पेज में नीचे आना है, यहाँ पर आपको ऑप्शन मिल जाएगा ये touch vibration का। Touch vibration ऑप्शन के ठीक सामने जो बटन दे रखा है ना, इसे आपको सिलेक्ट करना है। तो ये बटन आपका ब्लैक कलर में ऑफ हो जाएगा, यानी कि आपकी touch vibration सेटिंग इस तरीके से disable हो जाएगी, ठीक है। अब ये touch vibration सेटिंग जो है disable होने के बाद ये सेटिंग कैसे काम करती है ये मैं आपको समझा देता हूँ। अगर आप अपने मोबाइल फ़ोन के किसी भी पेज पे होंगे ना, अगर आप किसी भी ऑप्शन को टच करेंगे तो आपका मोबाइल फ़ोन वाइब्रेट नहीं करेगा, ठीक है। ये सेटिंग जो है ना ऑफ करने से पहले आपका फ़ोन वाइब्रेट करता था जब भी आप किसी भी ऑप्शन को टच करते थे, लेकिन अब आपने इस सेटिंग को ऑफ कर दिया है तो आप किसी भी ऑप्शन को टच करेंगे ना या किसी भी बटन को, तो आपका फ़ोन वाइब्रेट नहीं करेगा, ठीक है। ये disable, ये सेटिंग जो है disable करने के बाद इस तरीके से काम करती है आपके Moto G seventy three Android mobile phone में। अब मैं आपको ये touch vibration सेटिंग को ढूंढने का एक शॉर्टकट तरीका बता देता हूँ। इसके लिए आपको करना क्या है, मोबाइल का सेटिंग पेज ओपन करना है। सेटिंग पेज में आपको सबसे ऊपर ये सर्च सेटिंग का ऑप्शन दिखाई देगा, इसे सेलेक्ट करना है। यहाँ पर आपको सर्च बार में टाइप करना है touch vibration, ठीक है। जो सेटिंग का नेम है वो आपको टाइप कर देना है, तो आपको जो है ना नीचे ये ऑप्शन शो हो जाएगा। यहाँ पर आपको एक बात का और ध्यान रखना है, जब भी आप सर्च बार में सेटिंग का नेम आप टाइप करते हैं ना, तो आपको स्पेलिंग मिस्टेक नहीं करनी है। अगर आप स्पेलिंग मिस्टेक करेंगे तो आपको नीचे ये ऑप्शन शो इस तरीके से नहीं होगा, ठीक है। इस बात का ध्यान रखना है। तो चलिए वीडियो आगे बढ़ाते हैं। जब ये ऑप्शन नीचे की साइड में शो हो जाता है touch vibration, इसे सेलेक्ट करना है। इससे क्या होता है, आपका मोबाइल फ़ोन आपको डायरेक्ट इस सेटिंग में लेकर आ जाता है और इस सेटिंग को हाईलाइट करता है। तो ये एक शॉर्टकट तरीका है सेटिंग को ढूंढने का आपके फ़ोन में।